आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, माना f x equal to one plus two x square plus two square x की power four plus up to on two की पावर टेन एक्स की पावर ट्वेंटी। तो f(x के निम्निष्ठ एवं उच्चिष्ट मान के बारे में बताइए। तो देखो, जब भी हमें ऐसे ज्ञात करना हो तो हम क्या करते हैं, सीधा सा एफ डैश एक्स कैलकुलेट करते हैं। तो हम जानते हैं इसके लिए फॉर्मूला, चूंकि d y by d x of x की पावर एन का जो सूत्र होता है वो हमारे पास आता है एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस के वन आता है। तो यहां से हम बोल सकते हैं वन का तो अवकलन कितना हो जाएगा जीरो, टू एक्स स्क्वायर का अवकलन आएगा अपने पास कितना, फोर टाइम्स इंटू एक्स आएगा, टू स्क्वायर का अवकलन कितना आएगा, two square into four into x cube, और ऐसे ही करके हमारा अवकलन चलता रहेगा। और लास्ट में यहाँ पर आएगा टू की power ten into twenty into basically कितना आएगा, एक्स की पावर नाइनटीन आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा एफ डैश एक्स आ जाएगा। तो यहां से हम अब एफ डैश एक्स में से बेसिकली एक्स कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, तो एक्स कॉमन लूंगा तो यहां पर क्या मिलेगा, देखो four plus two square plus two square, यानी इसको तुम सोलह बोल दो, सोलह एक्स स्क्वायर, और ऐसे ही करके हमारे टर्म्स चलते रहेंगे। और यहाँ पर हमें मिल जाएगा टू की पावर टेन इंटू ट्वेंटी और इंटू एक्स की पावर एट्टीन। ठीक है, तो अब हम अगर इसको एनालाइज करें तो बेसिकली देखो क्या है, इसमें हमारे सारे टर्म्स कैसे हैं, फोर प्लस सोलह एक्स स्क्वायर, फिर एक्स की पावर चार आएगा, फिर एक्स की पावर सिक्स आएगा और एक्स की पावर एट्टीन। यानी इसमें हमारे सारे कैसे हैं, एक्स की, एक्स की, एक्स की कैसी घातें हैं, एक्स की हमारी सम घातें हैं। ठीक है, जहां पर एन हमारा क्या है, एक इवन नंबर है। ठीक है, ये ओनली उन कोफिशिएंट्स को रख रहा है। तो हम जानते हैं कि एक्स स्क्वायर का मान ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो होता है, एक्स की पावर फोर का मान भी ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो हो रहा है। जब इसमें चार ऐड हो रहा है तो बेसिकली ये संख्या हमारी कैसी होगी, ये एक्स बिलोंग्स टू रियल के लिए पॉजिटिव होगी। यानी हम बोल सकते हैं कि फोर प्लस सोलह एक्स स्क्वायर प्लस जो हमारी ये संख्या है टू की पावर टेन, ठीक है, इंटू ट्वेंटी इंटू एक्स की पावर एटीन, ये संख्या हमारी कैसी होगी, ऑलवेज पॉजिटिव होगी। ठीक है, for all x belongs to real के लिए। ठीक है, जब ये ऑलवेज पॉजिटिव होगी तो एफ डैश एक्स का मान किस पर डिपेंड करेगा, तो हम इसको इग्नोर कर सकते हैं। तो एफ डैश एक्स का मान किस पर डिपेंड करेगा, ओनली एक्स पर डिपेंड करेगा। यानी यदि एक्स पॉजिटिव है तब f x, f dash x हमारा पॉजिटिव है, यदि एफ डैश एक्स नेगेटिव है तब एक्स हमारा नेगेटिव है। ठीक है, तो यहां से सबसे पहले हमें अगर उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान निकालने होते हैं तो सबसे पहले हम एफ डैश एक्स को जीरो करेंगे। तो यहां से हमें मान मिला एक्स इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो एक्स इक्वल टू जीरो अब हम ये देखेंगे कि क्या ये स्थानीय उच्चिष्ट बिंदु है, क्या ये स्थानीय निम्निष्ठ बिंदु है, या फिर ये उच्चिष्ट या निम्निष्ठ है भी या नहीं, ठीक है। तो बेसिकली हमने एक रियल लाइन ड्रॉ की और x इक्वल टू ज़ीरो पर चेक किया। तो सबसे पहले देखो, जब x हमारा ज़ीरो से बड़ा है तो बेसिकली f डैश एक्स भी ग्रेटर देन ज़ीरो यानी पॉजिटिव है, और जब ये नेगेटिव यानी x लेस देन ज़ीरो है तब ये एफ डैश एक्स हमारा नेगेटिव आएगा, यानी इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव, ठीक है। तो जैसे कि हम देख सकते हैं कि x बराबर ज़ीरो पर एफ डैश एक्स का हमारा साइन चेंज हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये हमारा कोई ना कोई उच्चिष्ट या निम्निष्ठ बिंदु तो है, यानी ऐसा नहीं है कि ये ना उच्चिष्ट ना निम्निष्ठ, ऐसा बिंदु नहीं है, ठीक है। अगर साइन साइन सेम रहता तब ये हमारा ऐसा होता कि ना तो उच्चिष्ट बिंदु होगा ना निम्निष्ठ बिंदु होगा, लेकिन अब साइन चेंज हो रहा है, इसका मतलब यह है कि कुछ ना कुछ तो है। अब हम जानते हैं कि जब दाएँ हाथ से दाएँ हाथ से बेसिकली पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव में जा रहा है बेसिकली, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि ये निम्निष्ठ बिंदु है, ठीक है। पॉजिटिव से नेगेटिव में जा रहा है तब ये निम्निष्ठ बिंदु है, ठीक है, क्योंकि ये हम ऐसे बोल सकते हैं, अपने अपने तरीके होते हैं याद रखने के जनरली, क्योंकि ये x बराबर ज़ीरो में नेगेटिव की तरफ जा रहा है तो हम कहेंगे कि ये नेगेटिव हो रहा है तो बेसिकली निम्निष्ठ बिंदु होगा, ठीक है। तो हमारा जो x बराबर ज़ीरो है वो क्या है, एक निम्निष्ठ बिंदु है, ठीक है। तो क्या इसमें और जो ये निम्निष्ठ बिंदु हो गया हमारा, तो क्या इसमें और निम्निष्ठ बिंदु होंगे? नहीं, क्योंकि ओनली एफ, क्योंकि ये सारे निम्निष्ठ बिंदु और उच्चिष्ट बिंदु हमारे एफ डैश एक्स जहां पर जीरो होता है वहीं आते हैं, तो ये तो only x equal to zero पर ही हुआ है, तो हमारा x equal to zero only एक ही निम्निष्ठ बिंदु होगा और इसमें कोई भी उच्चिष्ट बिंदु नहीं है, ठीक है। तो जो इसका निम्निष्ठ मान होगा वो क्या हो जाएगा, एफ ऑफ जीरो, ये हम निकाल सकते हैं। तो देखो एफ ऑफ जीरो क्योंकि एक्स बराबर जीरो पर ही तो है, तो एफ ऑफ जीरो कितना है हमारा वन, तो ये हमारा क्या है बेसिकली निम्निष्ठ मान है, ये हमारा निम्निष्ठ मान है। अब हम बात करें अगर उच्चिष्ट मान के बारे में, तो देखो फिर भाई एक्स इक्वल टू इन्फाइनाइट रख दो तो फिर हमें उच्चिष्ट मान अपरिभाषित है वो, ठीक है, तो उसका कोई मतलब नहीं है, बस हमारा वन क्या है, निम्निष्ठ मान है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।